चाह, दस, मुख्य पाठ पुस्तक छितिज में संस्कृत चैप्टर का प्रश्ण उत्र समझा रहे थे, तीन प्रश्णों का उत्र समझा दिये थे, चौथा प्रश्ण है नुटन को संस्कृत मानव कहने के पीछे कौन से तर्क दिये गए हैं, नुटन द्वारा प्रतिपादि सिद्धान्तों एवं ग्यान की कई दूसरी बाड़कियों को जानने वाले लोग भी नुटन की तरह संस्कृत नहीं कहला सकते हैं क्या तो लेखक के अंस्वार संस्कृत ब्यक्ति हुआ है जो अपनी योगता के आधार पर नए तथ्यों का आविस्कार कर तथ्य के दर्शन किये हूँ नुटन ने सरपर्थम गुर्त्वा कर्शन के सिध्धान्त का आविस्कार किया इसलिए वा संस्कृत मानव था उसने अपने सिध्धान्त से सुषिक्षितों को परचित करवाया दूसरी ओर नुटन के सिध्धान्त से परचित होने वाले नुटन से भी अधिक ज्यान रखने वाले उसी प्रकार संस्कृत ब्यक्ति नहीं कहला सकते जिस प्रकार पुर्भजों से प्राप वस्तु शंतान को अन्यायास ही मिल जाती है तो संतान संस्कृत नहीं कहला सकती है अता आविस्कार करता आविस्कार का जनक संस्कृत ब्यक्ति होता है अन्य नहीं होता है इसलिए लेखा की प्रभासा के एंस्वार नीटन से भी अधिक बारिक्कियों का ज्ञान रखने वाला नूटन चे अधिक सब भी कहे जा सकते हैं संस्कृत व्यक्ति नहीं कहे जा सकते हैं पाचमा प्रस्णा है किन महत्पुर्ण आविसक्ताओं की पूर्थ के लिए सुई धागे का आविसकार हुआ होगा जब वसर्दी गर्वी को सहन करने में कोई लोग और समर्थ हो गया होगा या सीतोस्न से बचने के लिए उपाई ढूड़ने के लिए सुई धागे का आविसकार हुआ होगा अविसक्ताओं सार सरीर को सजाने की प्रवित्रने जर्म लिया होगा किसी तरह कपड़ों के दो टुक्रे को जोड़ सकने के लिए सुई धागे का आविसकार हुआ होगा या मन में हुआ होगा कि सरीर को अच्छी तरह से ढखा जा सकता है और कपड़ी को सीने के लिए सुई धागे का अविस्कार हुआ होगा छठा प्रस्णा है मानव संस्कृत एक और विवाद ये बस्तू है किनी दो प्रसंगों का उलेक कीजिए पहला है जब मानव संस्कृत को विवाजित करने की चेश्टा की गई है भारत अनेक संस्कृतियों और संप्रदायों का देश है यहां रह रही मुख्रूप से दो संस्कृत हिंदू और मुसलमान के मद्ध विद्वेश फैला कर अंग्रेज ने मानव संस्कृत का विवाजन किया मुसलमान के नाम पर और हिंदूस्तान इस दोनों का जो बटबरा हुआ इसी बेदभाव को लेकर हुआ आज भी अपने सरोदों पर मानव संस्कृत के बाग है क्योंकि मानव संस्कृत के बीच कोई लकीर नहीं खीची जा सकती है इसे एक होना चाहिए दूसरा है जब मानव संस्कृत ने अपने एक होने का प्रमान दिया है जब जब मानव संस्कृत ने अमानिव्यक क्रित से मनुष संत्रस्त हुए दानवता ने अपने पैर पसारे तो सभी बेदभाव गुलाकर मानवता के नाम पर उठख़रे होते हैं यतियासिक दिश्ट से जापान में गिराए गए प्रमानुभम के बिनास से संपूर्ण धर्दी काप गई तो विश्ट के लोगों ने एक होकर विरोध किया और अन्तिम प्रस्णा है आसाय अस्पष्ट करें आसाय अस्पष्ट करें